Hi guys, welcome to Kayakalp Global. मैं हूं डॉक्टर सम्यक धवन, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। आज की जो वीडियो मैं आपके लिए लेके आया हूं वो है Ayurvedic Diet क्या होनी चाहिए safed daag के लिए और आयुर्वेद के हिसाब से बेस्ट diet क्या है vitiligo वॉरियर्स के लिए। हमारे safed daag यानी कि ल्यूकोडर्मा से जो लोग जूझ रहे हैं इस दुनिया में, उनके लिए आयुर्वेद के अनुसार बेस्ट diet क्या होगी। हमारे साथ एक पेशेंट हैं, वो मुझसे क्वेश्चंस पूछेंगे, मैं उनका आंसर करूंगा। साथ ही साथ मैं आपसे आपसे भी वन टू वन डायलॉग रखूंगा। आपको जो भी क्वेश्चन आता है आप वीडियो को पॉज करके कमेंट सेक्शन में हमसे पूछ सकते हैं। हम उसके ऊपर या तो एक शॉर्ट बना देंगे या पूरी कोशिश रहेगी कि उस कमेंट का हमारी टीम उसे आंसर करे। चलिए शुरू करते हैं बिना किसी टाइम को वेस्ट किए। यस सर, पूछिए आपका पहला क्वेश्चन क्या है? ओके, सबसे पहले पेशेंट एक बहुत ही कॉमन क्वेश्चन पूछ रहे हैं। वो कह रहे हैं कि vitiligo और diet का कोरिलेशन क्या है, कनेक्शन क्या है। पहले बात करते हैं vitiligo और diet के कनेक्शन के बारे में। जैसे तुमने बताया, देखो vitiligo तुम्हें पता है कि एक ऑटो इम्यून कंडीशन है, राइट, जिसमें स्किन के पिगमेंट प्रोड्यूसिंग सेल्स की डेथ हो जाती है, मर जाते हैं या वो उतने अच्छी तरीके से काम नहीं कर पाते हैं। ये काफ़ी फैक्टर्स की वजह से हो सकता है, जैसे कि stress, genetics, environmental factors, improper sleeping schedule, constipation, you know, ये सारे कुछ ऐसे ट्रिगर्स हैं जो हमारी बॉडी में vitiligo को ट्रिगर कर सकते हैं। इसमें diet एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है। अच्छी diet से आप अपने इम्यून सिस्टम को स्ट्रेंथन कर सकते हो, जो कि vitiligo के सिम्टम्स को कंट्रोल करने में मदद कर सकता है। इनफैक्ट ऐसी क्लिनिकल स्टडीज़ भी हुई हैं जहां पे ये पाया गया है कि अगर हम एंटीऑक्सीडेंट रिच फूड खाते हैं, अगर हम अपने diet में एंटीऑक्सीडेंट फूड शामिल करते हैं या एंटी इन्फ्लेमेटरी फूड शामिल करते हैं, तो हमारे vitiligo पे एक पॉजिटिव इफेक्ट आ सकता है। ऐसी भी क्लिनिकल स्टडीज़ हुई हैं। ओके, पेशेंट ने हमसे पूछा कि आखिर आयुर्वेदिक हर्ब्स और फूड्स का क्या कोरिलेशन है, ऐसे कौन से फूड आइटम्स हैं और उनका क्या कनेक्शन है आयुर्वेद के हिसाब से जो vitiligo में हेल्प कर सकता है। देखो, सबसे पहले अगर मैं आपको बात करूं आयुर्वेद के हिसाब से, आयुर्वेद का देखो बे, बेसिक जो मेन है वो हमारी थ्री लाइफ फोर्सेस होती हैं, वात, पित्त और कफ, और उनके इम्बैलेंस की वजह से ही सारी डिजीजेज जो हैं वो बॉडी में ट्रिगर हो रही हैं। तो हमारे safed daag में हमें पित्त कफ बैलेंसिंग फूड खाना चाहिए। आयुर्वेद कहता है कि vitiligo को बैलेंस करने के लिए आपको ऐसे फूड्स खाने चाहिए जो कि पित्त और कफ दोष को बैलेंस करें। इसमें देखो मैं आपको बताऊं, अगर जो मुझे याद आता है वो है ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, स्पिनच मैंने बताया था अपने पिछली वीडियो में, कुकम्बर हो गया आपका, स्वीट पोटैटो हो गया आपका, कैरेट्स हो गया, बीटरूट हो गया, स्वीट फ्रूट्स जैसे कि पियर आप खा सकते हो। ये कुछ ऐसे फूड आइटम्स हैं जो मैं इनको बता रहा हूँ, आप लोग भी इनको इनकॉर्पोरेट कर सकते हो अपनी डेली लाइफस्टाइल में। सेकेंडली अगर मैं बात करूँ तो एंटी इन्फ्लेमेटरी फूड आइटम, जैसे कि ऐसे फूड कंज्यूम करने चाहिए आपको जो इन्फ्लेमेशन को कम करे हमारे खून में, जैसे कि टर्मरिक, जिंजर, गार्लिक, है ना। ये ऐसे इनकी जो एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज़ हैं ये vitiligo के साथ स्किन डैमेज को भी रिड्यूस करने में हेल्प करता है। एंड थर्डली जो ट्रिगर फूड्स मैंने आपको बताया, जैसे कि बहुत ज़्यादा स्पाइसी फूड लोग खाते हैं, कैफीन बहुत लोग कंज्यूम करते हैं, प्रोसेस फूड्स आपको अवॉइड करना चाहिए, ये फूड्स पे दोष को एजिटेट कर सकते हैं और vitiligo को वर्सन भी कर सकते हैं। एंड लास्टली हाइड्रेशन का अपना ध्यान रखो, एडिक्वेट हाइड्रेशन भी बहुत ज़रूरी है, पानी पीना ज़रूरी है क्योंकि ये टॉक्सिन्स को बॉडी से फ्लश आउट करने में मदद कर सकते हैं, राइट। ये कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो अगर आप अपनी लाइफस्टाइल में इनकॉर्पोरेट करेंगे, अपनी diet में इनकॉर्पोरेट करेंगे, तो आप पाएंगे कि आपका vitiligo management you know easy हो गया है पहले के मुकाबले। ओके, तो वो पूछ रहे हैं कि ऐसे क्या आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट्स हैं vitiligo के लिए, ऐसी क्या you know Ayurveda में ऐसी क्या बातें लिखी गई हैं जो जिनको हम अगर इनकॉर्पोरेट कर लें अपनी लाइफ में तो हमारा vitiligo मैनेजमेंट बेटर हो जाएगा पहले से। देखो, सबसे पहले मैंने आपको बताया हाइड्रेशन के बारे में, तो coconut oil application is not a bad idea. Coconut oil application आप कर सकते हो। कोकोनट ऑयल को अफेक्टेड एरियाज पर लगाने से स्किन की नरिशमेंट और हीलिंग इंप्रूव होती है, राइट। ये एक ट्रेडिशनल आयुर्वेदिक रेमेडी है जो आप कभी भी घर पर भी ट्राई कर सकते हैं। इनफैक्ट हम लोग रिकमेंड करते हैं, आप सभी को हमने बोला हुआ है सरगन प्लस ऑइंटमेंट को लगाने के लिए। एंड सरगन प्लस ऑइंटमेंट को लगाने के बाद 10 से 15 मिनट की धूप दिखाने से आप सभी को कितने लोगों को you know कितने अच्छे रिजल्ट्स आए हैं। उसमें डॉट्स बनने शुरू हुए हैं, डॉट्स बन के बड़े होते हैं, वो बड़े होके कंबाइन हो जाते हैं। देखो, सरगन प्लस ऑइंटमेंट क्या करती है कि जो हमारे स्किन के नीचे मेलानोसाइट्स होते हैं, उनकी कुछ डेंड्राइट्स होती हैं, उनके जो मेलानोसाइट सेल के जो हाथ होते हैं, जो ब्रांचेस होती हैं, वो ब्रांचेस लंबी होती हैं। वो ब्रांचेस के लंबे होने की वजह से वो ब्रांचेस स्किन के ऊपर तक आती हैं, तो सेल के अंदर से जो पिगमेंट होता है वो नीचे वाली लेयर से ऊपर वाली लेयर तक आ पाता है जब हम सरगन प्लस ऑइंटमेंट लगा के 10 मिनट की धूप दिखाते हैं। साइंटिफिक रीजन है उसके पीछे, इसलिए बार बार बोलते हैं कि सरगन प्लस ऑइंटमेंट को यूज़ करो आप। एनीवे, कोकोनट ऑयल में भी काफ़ी बार हम उसको डाइल्यूट करने को बोलते हैं। जिन लोगों की स्किन बहुत सेंसिटिव होती है वो सरगन प्लस ऑइंटमेंट उनको थोड़ी हार्श लगती है, तो हम उस केस में जो है ऑइंटमेंट को ऑयल में मिक्स करके लगाने को भी बोलते हैं। It's that safe, मैं आपको बताना चाह रहा हूँ बेसिकली। एंड then तुम herbal supplements भी ले सकते हो, अश्वगंधा ले सकते हो, त्रिफला जैसे आयुर्वेदिक हर्ब भी हैं जो आप यूज़ कर सकते हो। ये हर्ब्स इम्यूनिटी को बूस्ट करते हैं ना, और हमारी स्किन की हेल्थ को तो ऑब्वियसली इंप्रूव करते ही हैं। देन थर्डली, हम अपने हर वीडियो में आपको भी बोला हुआ है, आपको भी बता रहा हूँ कि रेगुलर योगा एंड मेडिटेशन को आप अपनी लाइफ में इंक्लूड करें, जिससे कि आपका स्ट्रेस लेवल कम हो, आपके टॉक्सिन लेवल बॉडी में कम हो। दोस्तों, ये थी कुछ ऐसी टिप्स जो मैंने इनको दी, और कोई इनकी क्वेश्चन I don't think है इनके, ये कुछ टिप्स थी। मैंने इनको बताया कि आयुर्वेद के हिसाब से बेस्ट diet क्या रहेगी। अगर मैं समराइज़ करूं तो मैं आपको बताऊंगा ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, पालक हो गया, बीटरूट हो गया, चुकंदर, Carrot, capsicum, bell pepper, peach, ये कुछ ऐसे फूड आइटम्स हैं जो आप खा सकते हैं, अपनी डाइट में इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं। कुछ ऐसी हर्ब्स मैंने इनको बताई जैसे कि अश्वगंधा हो गया, मैंने इनको बताया कुछ ऐसे you know ginger, turmeric, इनका आप ये एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ मैंने इनको बताई। टर्मरिक आपको पता ही है, हल्दी जो है उसके अंदर एक्टिव इंग्रेडिएंट होता है कुरकुमिन, जिसके अंदर कितनी ज़्यादा एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ हैं। लास्टली मैं स्क्रीन पे आपको दिखा रहा हूँ कुछ ऐसे बिफोर आफ्टर की फोटोग्राफ्स जिसमें कि आप देख पाएंगे कि जो जो बातें मैं बोलता हूँ अपनी हर वीडियो में, they are actually उनका कुछ वज़न भी है उन बातों का। ये सभी वो पेशेंट्स हैं जिन्होंने रिलीजियसली हमसे ट्रीटमेंट लिया। घर बैठे बैठे इन्होंने नीचे दिए गए दो नंबरों पे हमें या तो कॉल किया या व्हाट्सएप किया, हमने इनको वापस टच बैक किया और इनसे सारी हिस्ट्री इनकी जानी, इनकी फ़ोटोग्राफ्स मंगवाई और फिर हमने इनके घर पे सात से आठ दिन में जो है कस्टमाइज प्लान इनको भिजवाया और इन्होंने फिर हमारे से टच में रहे। इन्होंने वापस अपनी इंप्रूवमेंट की फ़ोटोज़ हमें भेजी, हम उनके कुछ मॉडिफिकेशन अगर हमें करने की ज़रूरत महसूस हुई तो वो हमने किया और ऐसा करते करते अब वो आज सारे पेशेंट्स जो हैं वो उनके पिगमेंट्स के अंदर कलर बन चुका है। तो यदि आप भी इलाज करवाना चाहते हैं, आपको या आपके किसी घर परिवार में किसी को सफ़ेद दाग की परेशानी है, तो आप भी नीचे दिए गए दो नंबरों पर हमारे साथ संपर्क कर सकते हैं। मेरा नाम तो डॉक्टर सम्यक धवन, आप देख रहे हैं Kayakalp Global. धन्यवाद।